हिंदी साहित्य की मनोरम कहानियों के चैनल में आपका स्वागत है आज सुनिए हिंदी की वरिष्ट एवं सशक्त कथाकार मैत्रे पुषपाजी की लिखी हुई कहानी पियरी का सपना पियरी का अर्थ होता है सुहागिन तो शुरू करते हैं कहानी पियरी का सपना मैंने अपने प्यार को अंधेरों में छिपा कर रखा और मैं निश्चिन्त रही कि मेरी इस निजी और अमूले भावना पर किसी की बुरी नजर न पड़ेगी क्या तुम भी मेरी तरह सोचते हो और अपनी सबसे अच्छी महबत की भावना को छिपा कर रखते हो हाँ हम सभी इसी कोशिश में रहते हैं खास तोर पर अपोजिट सेक्स के प्रती उमगते प्रेम को दबाने छिपाने के लिए मैं रती तिवारी जिसकी उम्र पचास साल है काईदे से इस समय अपने इलाके में ललितपुर शहर के लक्षमी बाई भवन में भव्य मंज पर रखी कुर्सी पर मुख्य अतिती के रूप में सुशुभित होनी चाहिए थी मगर जैशन का दिन इस्त्रियों के कल्यार की मजबूत संस्था का शुब समय इस तरह नश्ट हो जाएगा मैं खुदी हत्प्रब रह गई कहां जाना था कहां पहुझ गई किस रौशन दुनिया का नेत्र तो करना था अप नहीं भीतर कसे हुए अंधेरे तड़क गए घर लोट आई नीले फूनों वाली गुलावी नाइटी पहन ली क्रीम कलर की मैरून बॉर्डर वाली साड़ी कत्थाई बालों का उंचा जूड़ा नेच्रल लिपस्टिक सब ठकावट के मारे हुए अस्थ व्यस्थ और धीले पड़े है संस्था का समारोह इस तरह चौपट कर देने का मुझे कत्थाई अधिकार नहीं चेर्मेन एक्शन लिये बिना मानेंगे नहीं तरक ये होगा कि नहीं जाने का मन था तो सहमती क्यों थी आधनिक विचारवाली इस्त्रियों की कमी तो नहीं तमाम धनी मानी महिलाएं कतार में हैं पती जवाब मांगेंगे मैं क्या बोलूँगी उन बेचारे ने इस अविननन पर्व को हतियाने के लिए कितनी दौर दूप की थी पती ने पत्नी का बिखरता हुआ मन बांध लिया था कि बच्चों से मिली उपेक्शा को भूल कर मन कहीं और रमे आज क्या किया और क्यों किया पती को बता सकती हूँ मैं शायद हाँ शायद नहीं भे कटा तो देवधा पैदा हो गई क्या इसी लिए ही अपने आपको खपाया था गयर संसकारी संस्थाओं में विद्वाओं के लिए रोजगार परित्यक्ताओं के लिए हक और बे सहराओं के सामोहिक विभा करा कर चेतना और आत्मविश्वास का पर्चम नहीं चुड़ा था वजूद से गफलत क्या आज का क्रत्य गफलत में हुआ पता नहीं क्या था सब कुछ करके भी कहीं असहायता में उसकी जरूरत लगती रही जो आज हुआ यात्राओं में उचाई फत्य करते हुए गौरव तो लगा चैन नसीब नहीं हुआ रोश्णी दिखी जो बार बार मेरे भीतर छिपे मासूम अधेरे से टकराती रही इस जद्दो जहत को किसे बताती पती को या बड़े हो गए बच्चों को उनके चलते ये भटकाओ है और कहीं तक अशोबनी ये बेवकूफी काश दो दिन पहले मेरा छोटा भाई जै प्रकाश ना आता ललित पुर जाने की ही तो योजना बना रहे थे हम लोग कि किस वक्त निकला जाए कितनी देर की यात्रा होगी और कौन कौन किस तैशुदा जगे पर मिलेगा जै प्रकाश मेरे इसी पलंग पर बैठ कर तो पराठे और आलू की सबजी खा रहा था मैं बैठी थी एन उसके सामने आराम कूर्सी पर सोच रही थी साक्षर्ता की बात पर ज़्यादा जोग दिया जाए सामाजिक कारिकर्ता के पास कारि हो ना हो मुद्दे जरूर होने चाहिए योजना बनाना कारिकर्ता का प्रमुक उद्देशी होता है धरने और हरताले उसे आगे ले जाती है मेरे इन महतपूर्ण विचारों की लड़ी को यकायक जटका दिया जै प्रकाश ने जिट जी तुम्हें मुकंद माधो की याद है मुकंद माधो हाँ तुमारे साथ पढ़ते थे वे बता रहे थे मैं जै प्रकाश की ओर देखती रह गई आश्यर और खुशी का मिला जुला भाव सूरी की तरह चमका लेकिन तुरंत ही रोश्णी ने मुझे डरा दिया खटका हुआ क्या जानता है जै प्रकाश जान से प्यारे मेरे अज्यात प्रेम को खुले में सूली पर नहीं चड़ा देगा मेरा भाई मैं डर गई मैंने दोबारा मुकंद का नाम लेने की गलती नहीं की हाँ नहीं आई तुम मालूम है फिर क्या हुआ मुकंद मास साब तो उपहर से शाम तक बाहर धूप में खड़े तुमारा इंतजार करते रहे जैसे तुम आते आते कहीं लोटना चाओ लोटने लगो तो वे तुम्हें पुकार कर बुला लेंगे हमें हसी आ रहे थी जिर जी कैसे सिर्री पगला मास साब है पसीने जितर चेहरा लाल भभू का सारी गर्मी सोक गया हो जैसे मेरे अंदर कहा समाया था वो अंचाय है ही उमंग की तरह उठने लगा मैं करवट ले रही हूँ या वो या दोनों ही अपनी लो लगन में जाक पड़े हैं धरकन में तेजी और होटो पर कमपन लिये मैं जानती हूँ कि महसूस करना और विलीन हो जाना एक दूसरे से जुड़ी पक्रियाए है मगर वो क्या क्या और भी जानता है जिट जी उनसे कहा कि मुकंद मासा बाहर लू लग जाएगी बीमार हो जाओगे पर अजीब खबती आदमी है भूख प्यास का भी ध्यान नहीं था मेरे भीतर रेकायक एक प्यासा ज़ड़ना फूटा लगबक 30 साल से रूखा सूखा पत्रीला पठार तड़का ओ तब अध्यापकों की मीटिंग अटेंड करनी थी साक्षर्ता को लेकर मुझे अध्यापकों को प्रोणों के लिए प्रेरित करना था ऐसी उमंग थी जैसे ये भाव ही नई रोश्नी हो और अविद्या हो नए अंखूं के जमने की अंधकार पूर्ण भूमी की सत्य है क्या इतना ही था? नहीं, मुझे पता चल गया था कि बानपुर छेत्र के किसी स्कूल में मुकुंद माधो नाम का मास्टर पढ़ाता है जीवन की कटी डोर यादों के साहरे जोड़ती रही हूँ तो शायद इसी लिए कि अपने बिच्छों से प्रेम कर सके हम लग रहाता जैसे जीवन का महत्व मृत्य की नियत में गूंचता है ऐसे प्रेम बिच्छोडने के बीच हरा भरा मुकुंद चन्रमा की तरह अपना क्रश्म प्रक्ष जी रहे है तैप आया कि मैं बहाना कुछ भी लूँ मिलने मुकुंद से ही जा रही हूँ अपने प्यार के लिए साड़ी चुनी है चेहरा देखा है बार बार आइने में धलती उम्र में वो किशोरी उगती आ रही है जिसने बासी पड़तों को उत्सा के जिल्मिलहाट से ढग दिया हाँ मैं ताजा दम मुकुंद तुम से अजर अमर होकर समाई हुई बानपुर में और तुम चाहत की म्रक्तशना में ललितपुर खंगारते रहे ये संयोक था या जीवन की अनंद खोज नहीं तो कोई इतना दूर रहकर निकट कैसे रहता है अतीत और वरतमान एकाकार क्यों हो जाते हैं अब की बार तुमको मुकमल पत्र लिख दिया प्यार के भरोसे पर जीने वाला आदमी इंसान कहलाता है चाहत में बसी समस्त मनुश्य जाती मैं अपने ही लिखे पत्र को विसमे से देखने लगी पहुचूंगी तुमको स्टेशन आना है कोई पहुचे कोई आए ये कैसान वह है कि मुकंद की छवी को अपनी सांसों में महसूस करूं ऐसा एहसास का जीवन से छूटेगा जीवन ऐसे क्षणों की आशा में जीवन रहता है और ये क्षण चाहे जितनी दूरी पर हूँ सितारों की तरह मेरी आँखों में लुका छिपी खेलते रहते हैं पत्र तो ल देर में तै किया जाएगा शरीर पर चढ़ी किशोर वेकी सी युवा के चुल तो अब पुनरजन्व की तरह कहीं और कभी नहीं मिलेगी हां मैं बानपूर में थी एक एक अध्यापक के चेहरे पर उसी लड़के का चेहरा चिपकाती रही जिसका मुकंद माधो था वक्त कि माया कुछ भी रहे भौतिक बदलाव अपनी जगे हैं सोचा तो ये भी था क्या जरूरत है से बचकाने पन की मैं कितनी महत्वकूर मीटिंग में जा रही हूँ और अब मैं केवल मुकंद की रती ही तो नहीं यदि मिल भी गए तो क्या कह पाऊंगी क्या सुन पाऊंगी नहीं तैकर पा रही महबत निश्चती कहने सुनने की चीज नहीं क्योंकि कोई भी अबूज चीज या भावना प्रेम से ज़्यादा अबूज नहीं इतनी मिलने की त्रशना थी तो तब क्यों नहीं मिली जब यहां तक चले आये थे ब्या हुए तीन साल ही गुजरे थे ब मुकंद माद हो मेरे शरीर का रोम रोम जंजना रहा था सीने में हल चलती या बिजली की तड़कन उफ मेरे प्रेम को मिलन की ऐसी जरूत नहीं थी मुकंद के पकट होने की गती में मेरी सारी गतियां समा गई या पती के सौमित्तों का आतंक बे आहट चला आया कि उसे उस समय मेरे वश में था जिसे आज चेतना के रूट में जाना समझा है वो उस दिन मेरे चैतने का जड़ भाव था जुबान तालू से चिपक गई नहीं पूछ पा रही थी कहा है मुकंद नीलम लॉज में लिवालाओं चपरासी पूछ रहा था उनसे कहना मैं आऊंगी मै मैंने फूलती सांसों के बीज निर्ने ले लिया कैसा भाव था प्यार की कौन से दीप्त रहने वाली मैं अनुपस्थित मुकंद को बाहों में समेटे उसके होटों पर जुख कर कितना कितना प्यार करती अपने घर आंगन के भदर लोक में टहला कर आनंद के सरोवर लहरा देती, मन मोहग दुनिया का सुपनलोग आज वास्तिक रूप में उजागर होने को है, मगर मेरे डरों का ठिकाना नहीं, इसी लिए ही कलपना वास्तविक्ता से उपर निकल जाया करती है, सच में मेरी भाशा, मेरा ग्यान, मेरा दर्शन, सारा कुछ मिलकर मुकंद की ओर बढ नहीं पा रहा था, मैं क्या रह जाओंगी फिर, पती से विश्वास घात करने वाली इस्तरी, प्रेम करने वाली सजा पाने की हकदार, उफ, मुहबत से ज़्यादा पतित और अपराधिक काम कोई दूसरा नहीं है मेरे लिए, नौकरानी से कहा कि वो बाहर के दर्वाजे प विजय क्योर बढ़ गई, सोचा ये भी कि मेरे द्वारा किया गया ये मुकंद के लिए दूसरा दोका है, पहला दोका कॉलिज के दौरान घटित हुआ था, या जोकिम उठाना मेरे लिए बुद्यमानी का नतीजा ना लाता, या यहाँ पती की जगे पिता का स्थान था, जिसकी मर्यादा रखकर मुझे पिता के परिवार को बेदाग रखना था, त्याग और बिलदान की भी अपनी एहमियत होती है, मेरे मन का संसार तब इसी बात से आकरांत था, मानती हूँ कि मुकंद एक बुद्यमान लड़का, मगर निर्धन था, सैयोग देखिए कि जुल बगल में भी किसलिए रहे हो? मुकंद ने चाता मेरी और बढ़ा दिया, मुझे हसी आ गई और कहने लगी, मैं तो पहले सी भीग रही हूँ, तुम भी भीग गए, चाता आप किसलिए? हम दोनों एक चाते में चल रहे थे, कई अफ़ाओं का जन्म होगा, दोनों ही जानते थे, हुआ भी कुछ इसी तरह, मिट्टी का माधो चड़िया फास ले गया, पढ़ते पढ़ते सूख चला था, सब्ज परी पर हाथ मारा, यही है आदरश्वाद, यही है करांती, रशियन करांती, जनारदन तिवारी की बेटी, रती, मजदूर के बेटे मुकंद माधों के साथ, कहां पहुँचेगी यह करांती, बहराल हम दोनों का प्रेमी था, जो मुझे कॉलेज की यूनियन अध्यक्ष चुनवा कर, फत्य का जश्ट मनाने लगा, देर तक लड़के लड़कियों ने पार्टी का लुथ उठाया, मैं मुकंद के साथ नाच रही थी, ढोलग, म रदंग, मजीरा और मासुवी का संगीत गूंज रहा था, नाच के बीश सहसा संकोची स्वर सुना मैंने, किसके मुकदर में होता है इतना सुख, शानदार सुख, और मुकंद का एक दोस्त, उसी समय उसको लाल रंग का दहकता गुलाब थमा गया था, मुकंद ने मेरी और गुलाब बढ़ाते हुए पूछा था, प्रेम का रंग सुर्ख होता है ना, मैंने आखों में खुशी भर कर हां के संकेत में सिर हिलाया था, जैसे कह दिया हो, ऐसे ही रंग में हम जीना चाहते हैं, मुकंद की आखें ऐसी पारदर्शी थी जैसे ओस की बूनों से बनी हो, प्यार की रोशनाई से जुड़ी हुई पुतलिया, तभी कुछ लड़के उस पार्टी के बीच आ गए, उनके हातों में हौकिया थी, वे यकायक आये थे कि समभलने का मौका न मिले, मैंने मुकंद को देखा, उस सह काठ हो गया, जैसन जहां का तहा थम गया, हाँ, रस रं में हुए चेहरों पत्थपणों की आवाजें गूज रही थी, एकदम रती तिवारी जिंदाबात के जवाब सी, लाल गुलाब गिरकर अलक्षे हो गया, क्योंकि खून अपने रंग में बहने और फैलने लगा, मैं चिल्लाई, ये हौकी लेकर आए हैं, मुकंद तुम ला में कुछ हुआ था, मकर मुकंद ने मेरा हाँ जटकते वे घृणा से कहा, ये शहरी साजिश, ये अमीरों का खूनी खेल, इसमें शक नहीं कि मुकंद के टकने गुटने तूट गये थे, हमारे गुर्प के लड़कों की पसलियों में चोटा आई थी, और कुछी मिंटों मे राग रंग उजड़ गया था, मुकंद सबर से काम लो, अंधेरे उजाले के संसार में अंधेरे से घबरा कर, उन चीजों से नफरत मत करो, जो हमारी हो सकती हैं, उन तंतों को मत तोरो, जो करहा कर रह जाएंगे, मगर करोन शब्द हम सुन नहीं पाएंगे, हाँ बाद में मुकंद से मैंने ऐसा ही कुछ कहा था, मगर इसके बाद एक निशब्द बे आवाज मंजर था, जैसे चुपी ही हमारा विकल्प हो, हम इस मामले को प्रिंस्पल तक ले जाएंगे, सुनवाई नहीं होगी तो हरताल करेंगे, मैंने कहा था, और मुकंद चुप थे, टूटन दिन से ही क्या हुआ, मुकंद मेरा इंतजार करते रह गए होंगे, मेरा कॉलेज जाना बंद हो गया, मुझ पर ऐसे पहरे थे, जैसे बंदियों पर होते हैं, फर्क इतना था, कि ये लार दुलार भरे पहरे थे, कैसे कहा जाए, पिता का किला लड़की के लिए कितना मजब मुकंद ही कहते थे, गुलाब का फूल और गरीब का दिल तूटने से कोई बचा ले, उसका लुहा माना जा सकता है, कहीं पढ़ा था ये वाक्ये, हाँ, मैं ना अपना दिल तूटने से बचा सकी, ना मुकंद का और गुलाब तो उसी दिन लहुलहान होकर खतम हो गया था, मगर क्या मैंने कभी मुकंद से विवा करने की सोची थी? शायद नहीं, प्यार करते समय विवा का ध्यान किसे आता है, जिनें आता होगा वे प्यार नहीं विवाही किया करते हैं, मुकंद असमंजस में है, ये मुझे पता चला था, सोच रहे थे, रती बीमार है, या कहीं गई है कोई बताए शेडनी की तरह विवार करने वाली रती बक्री जैसा जीवन कैसे काटेगी कॉलेज में भाशर देकर छातों और अध्यापकों को इस्तब्ध कर देने वाली रती अपनी चिकनी देहरी लांग कर कालेज तक क्यों नहीं आ सकेगी नदी की तरह हरहराती गहर जाती रती की जवान गती को कौन बान सकता है तू उस लड़के से शादी का सपना तो नहीं देख रही जब माने मुझसे पूछा था तो मैंने इतना ही कहा था मेरी और उस लड़के की तोहीन न करो मैं उसी दिन गई थी मुकंद के पास और मुकंद खिल उठे थे बोले अ आत्मेत्या से भरा चेरा जैसे एक महीने के अलगाओ में वे मेरे साथ घनिष्टिता की हद तक गुत गए हो। जान हतेली पर रखकर आगे बढ़ने का जज़बा मौबत ने दिया हूँ। मकर मुकंद की आशा के विपरीत मैंने उन्हें एक तस्वीर दिखा कर कहा था। देखो इस आदमी से मेरी शादी हो रही है। माबाप का करज मेरे उपर चड़ा है ब्याह के रूप में। कुछ दिनों की मुहलत दो शादी को निप्टा आओं फिर बड़ी योजना इस्ट्राइक ऐसी जो छात्रों के लिए आंदोनन मने नहीं तो कुछ कर गुजरने वाले विद्यारती ऐसे ही डरते रहेंगे। ये विश्विद्यालिये आतंक है। तुम उदास ना होना। कोई साथी बीमार भी तो हो जाता है, कोई साथी कहीं जाने के लिए भी तो नि इस बात को इस तरह क्यों लिया जैसे मैं सोच रही हूं कि निर्धन लड़के धनाड्यों की बेटियों को फासते हैं अपनी दरेदितरा दूर करने के लिए। कितना छोटा तुछ सोचा उन्होंने, मैं बहुत आहत हुई। फिर चंपा व्रक्ष के नीचे मुकंद का हाथ पकड़ कर सोगंद ली थी। हम साथ ही हैं इसका आशे मुकंद क्या जानते नहीं थे कि इंसानियत, करतव विबोध और शक्ति का संचैन इन सबका सामन जसी ही नई रहा बनाता है। इसके लिए उम्र जादा हो जरूरी तो नहीं। ब्याह निर्विग्न हो गया। प्यार क जाओं तो किसके साथ अपने अभियान पर जाओं। क्या ऐसा हम ख्याल साथ ही मिलेगा। हमारे समाज का जो हाल है उसमें हमें बिछड़ना ही था। क्योंकि हमारे मकसद को समझने से ज़्यादा हमारे इश्क को सैक्स बना कर समझा गया है। ऐसे कि जैसे हमें एक दूसरे का जिसम ही चाहिए हो। मुकुंद भी अडिक नहीं रह सके क्योंकि ज्यादातर लड़के लड़की के दम पर ही अपने फैसलों को लाद देते हैं। मेरा वया हो गया। मुकुंद ने वया कर लिया। बस हो गया हमारे सम्बंदों का खात्मा। नहीं सूचा कि हमारे बीच विवास अंसकार का क्या दखल दखल ये शब्द अपनी पूरी आराजक्ता के साथ हमारे बीज मौजूद है क्या मेरे पती ने मेरे किसी पुरुष मित्र को उसी तरह मानिता दी जैसी कि मेरी इस्तरी मित्र को देते हैं मैं अपने प्रेम में नहीं दीरे दीरे देहशतों के और बढ़ चली मैं पती के लिए सौंदरी की पुतली जिसे कोई भी लुटे रा लूट ले जाएगा यदि मेरा चलन किसी कुलीन पत्नी के रिकॉर्ड से मिलाया जाए खरा उतरेगा मैं मुकंद को भी दोश कैसे दूँ किसी इस्तिरी के पती को इस्तिरी का पुरुष मित्र अगने परीक्षा दे कर भी नहीं समझा सकता मैं पत्नी होकर अविश्वास की पात्र मुकंद की साती थी अब प्रेमिका के अलावा कुछ नहीं क्या मैं सोच पा रही हूँ कि मुकंद मेरे लिए तरपते होंगे या उनकी पत्नी गमार है गुरूपा है जाहिल है ये सुनकर मुझे खुशी हुई किवल इतना ही ध्यान आया कॉलेज में मुकंद को ब्रिलियंट कहते हैं जैप्रकाश कह रहा था जिजजी बुरा हाल है उनका तूने कब देखा उने जब तब मिल जाते हैं फटीचर साई के लिए पावों में ढंकी चपल तक नहीं काइदे के कपड़े भी नहीं बेचारे बेचारे मैं अपनी जुबान काट कर रह गई मैंने अपने उदे रंकी सिल्क साड़ी पर गौर किया मैंने अपने चिकने चेहरे और मेक अप पर गौर किया क्या ऐसी भविता में खो जाना ही मेरा लक्षे था अन्याय के विरुध हरताल आम आदमी की हक के लिए आंदोनन और समाज में बदलाओ के लिए करांती कैसे कैसे मनसूबों को क्रियानवित करने की शुरुआत की थी हमें कितने पहार पठार पार करने थे मैं ग्रहस्त के पारवाले किनारे पर खड़ी मुकंद की प्रतीक्षा में थी तभी स्टेशन पर जैप्रकाश आ गया मैं समझ गई पती का भीजा दूट मेरा भाई मेरी सुरक्षा की खातिर भेजा गया है आह सुरक्षा स्वतंतरता को कहां कहां से बांधती है कोई हम औरपों से पूछे क्या पती जानते हैं कि स्टेशन पर मुकंद भी आएंगे कोई अन्य पुरुष आए वे इतना तो अवश्य जानते हैं की रती भाई से पिंड नहीं छुड़ा पाएगी मैं अनिच्छा पूरवक मुस्कुराई जैप्रकाश को देख कर लगा मुझे जल्दी से जल्दी खीच कर ले जाएगा स्टेशन पर टिकना भी कौन चाहता है मैं थी की देखना चाहती थी मुकंद का अपनी और बढ़ते जाना मेरा मुस्कुराहाट में खिल कर उन्हें देखना जैप्रकाश ने अटैची उठा ली मगर मेरे पाउ उठें तब ना आके हर और से मुकंद के आने की कल्पना में बिची हुई कैसे मानू की वे आए नहीं हो सकता है कि मेरी पहचान धुमिल पड़ गई हो बीस बाईस साल के लड़के और पचास पचपन के आदमी में तरणाई के कितने निशान बचे होंगे क्या पता रेल का डिबा डिबा जहाक रहे हो और मेरी नजर घुंगराले काले बालों तता सामले चेहरे पर डोरीदार नई नई मूचों वाले युवक को तलाश रही हूँ जिजी चलो उफ ये लड़का पावों में हवा बांद कर आया है बोकुंद नहीं दिखे मुझे संस्था का बैनर टंगा हुआ दिखाई दिया बड़े बड़े लाल हर्फों में सफेद कपड़े पर समारों की सूचना मेरा बस चलता तो मैं मक्खी बनकर सिकुड़ गई होती क्योंकि अब संस्था की जिला ध्यक्ष विश और मित्र वाचस्पति के प्रकट होने की पूरी संभावना थी मिल गए तो बस मुझे बांद कर ले जाएंगे मैं भी लड़की के उत्साही साहसी जीवन से निकल कर इस्तरी के ऐसे अनकूलन में ढल गई कि अपने सरोकार भी अपराद बना लिये क्यों आई उसंस्था का बहाना लेकर क्या जरूरत थी इस कारकरम से मुकुन से मिलने को जोडने की ये नहीं कह सकती थी मेरे कॉलिज के जीवन का साथ ही है उससे मिलना मेरे लिए जरूरी है अता जाना ही होगा पतनी का चेहरा इस तरह पहना कि कायर की चिप्पी भी साथ चिपका ली क्या मुझे प्रेम भरी दुनिया नहीं चाहिए थी जैप्रकाश पार्क में बैट लें शायद तब तक मुझे और जैप्रकाश को टेंपो वाले ने पेछिया लिया अच्छा लग रहा था कम से कम वाचस्पती कार से तो बच गई और आव न देखा ताव टेंपो में टैची रख दी यकायक जैप्रकाश चिला उठा हाथ उचा करके मासाब इधर इधर वहाँ कहां अरे इधर सफेद कुर्ता पजामा पहने एक आदमी आदमी पास आया जैप्रकाश उत्सापूरग बोला जिजी लो अपने मुकुन महराज भी आ गए मुकुन मेरे हाथ पाउं ठंडे होने लगे आँखें खुली थी मेरी होटो को चुपी ने कस लिया सच मुझ तुम मेरी दुनिया में आ रहे हो रात है या दिन हौले हौले आँखे बंद हो गई पलके उठा कर क्या देखूं होटों पर हरकत है अब तुम रती अरे एकदम बदल गई हो कहा पहचान पाता कवो बिना मिले ही लोट जाता ये कहा मुकुन ने नहीं अरे तुम तो वही हो थोड़ी बहुत बदली हो इधर देखते ही पहचान लिया कुछ कहा मुकुन ने नहीं ना जाने कितनी धनिया कितने स्वर एक अजनबी सा सक्ष सामने खड़ा मुस्कुरा रहा है बदल गया है रूप रंग आखों में चमकते सितारे वही हैं जै प्रकाश ट्रेक्टर के पुर्जे उठाने के लिए रास्ते में उतर गया और दिन होता तो उसे कोस्ती ये लड़का सारे काम तब के लिए ही जमा रखता है जब मुझे स्टेशन से लेने आता है घर चलो मुकंद का पहला बाग यह फिर दोनों की नजरे मिली दोनों ही चुप रहे मैं तुम्हे घर ले जाने आया था उनका दुबला चेहरा और सफेद पतली मूझे क्या बदला है हमारे बीच कुछ भी तो नहीं सिर्फ कैलेंडर में दिन तारीक महीने और साल बदलते रहे दामपत्य क्या बोज भड़ता रहा मगर इस एक पल ने समय की शिला पर डाली थोड़ा सा साहास थोड़ी सी लगन चाहिए पहार पलटने के लिए अपनी जिन्दगी जीने के लिए यहां जवानी की खूबसूरतियां अपने चेहरों की नुमाईश नहीं करती घर? घरी चलना है? हाँ मुकुंद की आँखों में पहली बार मुस्कुराहट थी नहीं नहीं अरे हर बार मिले बिना ही निकल जाती हो डरती हो? मैं तो कभी नहीं डरी? जूट ब्यार डर के मारे ही तो कर लिया था और फिर कभी लौटी नहीं मैं क्या कहती अग? यही की मुकुंद काश तुम मेरी तरह लड़की होते फिर इस्तिरी होते बच्चों को जन देते उन्हें पालते साथ ही पत्मी होते इतने बंधन कम तो नहीं? मैं डरी नहीं बंधन में बंध गई शक संदेहों में गिर गई आज का समय समझ लो कि मेरी बगावत में शामिल है यह आजादी का पहला घूंट है जिसे बूंद बूंद बचा कर पी रही हूँ मगर है यह दहकती दास्तान क्या कहोगे मुकुंद अपने घर? साथी बताओगे औरत मर्द का साथी रूप भी सुईकार समाज में तो है नहीं? यह सब बातें अरे अपनी बेटी से वादा करके आया हूँ कि तुमे लाओंगा वादा? मुझे? मैं चौक कर बोली तुमें हस पड़े जैसे हसने का बहुत मन हो उनका दोस्ती और भी गहराई देखो तुमारी चिट्टी तनी खूबसूरत थी कि मैं उसे फाड़ना तो दूर छिपा तक नहीं सका कुरते की जेब में रहने दी जिसको मेरा हाँ बार बार छू लिता था शकुन्त मतलब मेरी बेटी ने कुरता धोना चाहा चिट्टी निकाली पढ़ी और फिर से कुरते की जेब में रख दी कुरता धोया नहीं मैं उनके सफेद बालों की लहरों को देख रही थी मैं मुकुंद के संबंद को कितने जतन से छिपाती रही कि ये किसी तरह बदनाम ना हो गुप्त धन की तरह संजोई रही कॉलेज के जमाने में इसी बात पर रड़ी थी कि लड़कों के बीच दुश्मनी चुनाओ को लेकर कम लड़की का मामला बन कर जादा है अपने और मेरे संबंदों को जागर करते हो तुम्हें वावाही मिलती है मुझ पर थूकते हैं लोग इस अंतर को जानते हो मुकंद का आज भी वही मिजाज है इस सम्मंद को मिटाना चाहा रती तुमने यदि कायम रखना चाहेती तो छिपाती नहीं छिपा कर हमारी भावना गुनागार बना दी मेरे भीतर फिर संसकारवान इस्तरी बोली मेरी बरबादी के आसार तुम्हारे पास आते ही पड़ जातने हैं नीलम लॉज इसलिए ही नहीं आई थी नहीं चलना चाहती न सही अभी तक रूडियों को पाले बैठी हो पतनी की नजरों में मैं क्या होंगी बोलो डॉक्टर चलो कह दूँगा लेडी डॉक्टर आई है बीमारी हो तो बता दो मुझे अंचाहे ही हसी आ गई फिर जलाड भी आदमी छोटी जगे में रहकर शालिंता की अबारत भूल जाता है मैं मुकुंद से मिलने आई हूँ और ये साहब घर की रट लगाए हुए है घर की बात एक भयानक तस्वीर बनती जा रही थी जैप्रकाश को साथ लेकर मुकुंद के साथ बस में बैठी बस चल दी क्या हम सही तरीके से प्रबुद्ध और प्रॉड हुए है इज़त के भय में डूबी मैं और अपने संबंदों का डंका बजा कर मुकुंद आखिर क्या सिद्ध करना चाहते हैं डर के रहते साहचर जिसमें महबबत मिली हो कैसे जी सकता है मैं सहसा अंजाने भय में बोली ले तो जा रहे हो जादा देर न रूपूंगी सोच रही थी इनकी पत्नी मुझे डॉक्टर भले मान ले क्या मैं ये नाटक कर पाऊंगी वैसे भी पती के मामले में औरत बड़ी सतर्क होती है यहां तो वो इस तरी अशिक्षित गमार भी है मतलब और भी खतरनाक कहां जाना था कहां आप पहुची मेरे इस तरी की औरत को ये शोभा देता है क्या प्यार से ज़्यादा प्यार की भावना का ही महत होता है अब समझ में आ गया प्यार का खुबसूरत लम्हा कातिल होता है बस से उतरने के बाद धूल धूसरे तकलियों से निकल रही थी अपनी उदी सिल्क साड़ी जादा ही चमकदार लगने लगी गाउं के लिए चमक अजनबी थी अचानक पेरों से चड़ियों के जुन उठे गाए भैसों की सहमी सी आँखे थी तो नंग धरंग बच्चों की आँखों में अपार कौतू हल चुप चुप से गाउं में धीमा धीमा शोरो था मैं तमाशे से कम नहीं घर आ गया आगे आगे मुकंद और पीछे पीछे मैं अचानक कलपना ने डैने खोले अगर मैंने मुकंद से शादी कर ली होती तो संग साथ का दरश यही होता एकदम यही मैं जैसे आदे गुंगट में छेपी बहु की तरह मुस्कुराई कलपना ये भी शानदार है दरवाजा खुला हुआ था काश बंद होता मेरे पाउमों में जुन-जुनी लगी थी आकर किससे डर रही हूँ जिजग भी किससे मेरा परचे यहां किसी संधे का शिकार नहीं गुलावी रंगे सलवार सूट में लगवक 18 साल की युवा लड़की सामने आ गई अबिवादन हाथ जोड कर किया मेरा हलक सूखने लगा यहां हर नई व्यक्ति को टटोलने में मेरा असली चेहरा खुल जाएगा ओफ यह मुटभेड जैसा आतंक इसके बीच प्रेम का होसला साथ का भरोसा मरता क्यों जा रहा है सामने पत्मी आ गई मुकुल्दकी लगा हम दोनों एक दूसरे के शत्रो हम निश्यत ही एक दूसरे को अपना कातिल मानेंगे ओफ यह मेरे जीवन की सबसे बड़ी हार है कि मैं अपने सबसे प्रियमित्र के आग्रह पर निशाने पर आ गई मध्यम कद की इस्तरी चोड़ी नाक और पतले होट नाक में सफेद नक की लॉंग पीली सूती साड़ी का सीधा पला हातों में मैली सी काज की चूड़िया देखते देखते अपराद बोथ जागा मैंने ही तुम्हें इस मंजिल पर लापटका है मुकंद तुमारा साथ छोड़कर चली गई क्या इसी लिए ही मिलने को व्याकुल रहती हूँ या कि मेरे पती की बातों में वो नहीं जो शकुंत बिटिया कुर्सी लाओ पत्नी की महीना वाज है ये डॉक्टर साहिब आये इलाज करती है कहकर मुकंद अर्थ पूर्ण ढंग से मुस्कुराए दोरे अर्थ में वा की बोलने की पुरानी आदच छूटी नहीं कोई तकलीफ हो तो बता देना हाँ हाँ बता देंगे पर तुम यहाँ ठाड़े क्या कर रहे हो पत्नी ने मुकंद को खड़ा नहीं रहने दिया महाँ मैं अकेली क्या बाते करूंगी जब मैं अकेली और असहाय सी क्या ताड़ गई है ये अच्छी तरह बैठ जाओ हम तो खाना बना चुके आपके लिए शकुंत के पिताजी आपको लिबा तो लाए पर हमसे शिपा रहे हैं तभी ना डाक्टर नी का रूट धरा दिया कहकर वो उजले दातों से हसी मैं थर रा गई वो कुर्सी के पास जमीन पर पट्रा डाल कर बैठ गई है कुर्सी का आर्म अपने हाँ से पकड़ लिया और बोली कुर्सी डगमगा रही है एक पाउं धीला है इसका सो हम पकड़े हैं आपको गिरने नहीं देंगे ठीक से रहते हैं आप लोग घर तो अच्छा बना है मैंने कहने के लिए कहा और इधर दर देखने लगी बेहन जी अच्छी तरह ही है उसने सिर जुका लिया लड़की चाय ले आई कप अच्छे थे मग नहीं थे प्लेट साथ थी बेहन जी हमारी शकुनते बिये करी है इसकी दो बड़ी बेहनों की शादी कर दी आपका एहसान मानने के बेहन जी दो बेटी सुखी हैं उनके सगाई सम्मन आपका नाम लेकर ही हुए है वो कैसे मैं चौकी जौन संस्था से आप जूनी उस संस्था में बड़े बड़े अलकार आते जाते हैं वे आपको भी जानते हैं सगाई के पहले आपका जिकर चलाया बताया वे हमादी खास हैं देख लो की वे तुरन तयार हो गए आज कल पैसा ना हो तो रुदबा हो बहन जी कुछ दिन पहले तमारी चिठी आई सकुन्त नहीं पढ़ी हमें भी सुनाई पूछो नहीं हमें कितेक खुसी हुई अब तो आपको साथ चाथ देख लेंगे गाओं के लोग समझ भी लेंगे कि हाँ भाई मेल प्यार है सकुन्त के पिताजी जूट नहीं बोल रहे थे बेन जी हमारे बच्चन के सीज़ पर आपका हाथ रहे आती जाती रहा करो आपके आने से हम भी इच्चद्दार कहने के बाद सकुन्त की माने आँखें मूंद कर हाथ जोड़ लिये उफ इस इस्तरी की पवित्र प्रार्थना मैं पत्रेली शिला हो गई ना आँखें मिली ना हो ठेले जुबान पर लकवा चड़ा है थूख भीतरी भीतर लील रही हूँ मगर मन में लगाओ जुडाओ की अमरत मही लहरें इस घर के माथे पर महबत की लड़ियां शकुन्त के लिए आशीशों की जड़ी क्या-क्या उमर आया बरसने के लिए मैंने भी आँखें मून ली हाथ जोड लिये बस इतना कह पाई दोनों विवाइद बच्चियों को मेरा बहुत-बहुत प्यार बरसों से जम्मी शिला के नीचे गोमुक पूठा आखे भराई इसके अलावा क्या कहूं और किस तरह बताऊं कि जब हमारे लगाओ जुडाओ सामाजिक सब्भिता द्वारा कुचल दिये जाते हैं तब हम अपने पुराने भरोसों के सहरे जी उठते हैं दुनिया में आने का मकसद अपनी और दूसरों की जिंदिगी के लिए भरोसे मंद और जिम्मेदार होना है मैंने कुछ भी तो नहीं कहा खाना खाने के बाद अपनी सौभाविक उल्लासमई हसी में हसना बहुत दिनों बाद नसीब हुआ शकुंत की मा की गर्म हतेली अपने हाथ लेकर विदा के समय बस इतना ही खा मैं अब तक यहां आने से बच्टी क्यों रही अभी आप सुन रहे थे मैत्रे पुषपाजी की लिखी हुई कहानी पियरी का सपना अपने विचार कॉमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा कल मिलेंगे फिर किसी उम्दा कहानी के साथ आपका समय शुब हो